हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन आपका ग्रेविटेशन चैप्टर का है। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, two stars each of one solar mass, one solar mass की जो वैल्यू दे रही है हमें वो दे रही है टू इंटू टेन की power thirty K G are approaching each other for a head on collision. देखिए यहाँ पे ये दो स्टार हैं और दोनों स्टार का जो मास दे रखा है वो वन solar mass के इक्वल दे रखा है और वन solar mass की वैल्यू ये दे रखी है। इसका मतलब ये दोनों स्टार का जो मास है वो सेम है, ठीक है। तो हम इसे कैपिटल एम से इसे डिनोट कर रहे हैं। तो ये मास ऑफ स्टार जो हमें गिवन है वो है टू इंटू टेन की पावर थर्टी के जी, ये वैल्यू हमें गिवन है, ठीक है। और यहाँ पे कह रहा है are approaching each other for a head on collision. ये जो दोनों स्टार है ये एक दूसरे के पास पास आ रहे हैं, इस तरीके से पास पास आ रहे हैं कि ये हेड ऑन कलीजन कर सके, मतलब फेस टू फेस टकरा सके, ठीक है। फिर आगे लिखा है when they are at a distance ten की power nine kilometre their speed are negligible. वो ये कह रहा है कि एक्चुअल में हो क्या रहा है, इन इनके बीच में हेड ऑन कलीजन तो होगा, लेकिन हमें ये कह रहा है कि जब इनके बीच का, इनके आपस, इनका, इनके बीच का जो सेपरेशन है, सेपरेशन जब नाइन, टेन की पावर नाइन किलोमीटर था तो उस समय जो इस स्टार के पास जो स्पीड रही होगी उसे हमें नेग्लिजिबल कंसीडर करना है, ठीक है। क्या कंसीडर करना है, नेग्लिजिबल। तो यहां से लेकर के यहां तक का जो सेपरेशन है उसे हमने आर बोल दिया, तो टेन की पावर नाइन किलोमीटर हमें गिवन था। तो अब मैंने इसे जब मीटर में कन्वर्ट किया तो कन्वर्ट किया तो ये टेन की पावर ट्वेल्व मीटर हो गया, ठीक है। तो ये आर का वैल्यू हमें गिवन है। तो वो ये कह रहा है कि जब इन दोनों स्टार के बीच में जो सेपरेशन था, जब इतना सेपरेशन था तो उनमें जो वेलोसिटी थी उस वेलोसिटी को हमें नेग्लिजिबल कंसिडर करना है, मतलब वेलोसिटी हमें जीरो मानना है उनका, ठीक है, स्टार्टिंग में। देन क्या होगा, ये एक दूसरे पे ग्रेविटेशनल फोर्स लगाएंगे तो ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से ये एक दूसरे के पास पास आ रहे हैं। लेकिन इनिशियली जब ये इनका सेपरेशन इतना था तो उस समय इनिशियली इनकी जो वेलोसिटी थी वो नेग्लिजिबल हमें लेनी है, जीरो लेनी है, ठीक है। लेकिन बाद में इनमें क्या होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स जो लगेगा उसकी वजह से इनमें वेलोसिटी आ जाती है एंड देन ये एक दूसरे के पास पास आएंगे और कलीजन करेंगे। फिर आगे पूछा हमसे what is the speed with which they collide, हमें ये बताना है कि कितनी स्पीड से ये आपस में कोलाइड करेंगे। तो सपोज ये एक दूसरे के पास पास आ रहे हैं तो पास पास आने पर क्या होगा, ये कलीजन करेंगे, ठीक है। दोनों स्टार क्या करेंगे, कलीजन करेंगे। अब देखो यहां पे हमें गिवन है the radius of each star is ten की पावर फोर किलोमीटर। तो इनका जो रेडियस दे रखा है, दोनों का रेडियस सेम दे रखा है, मास भी सेम दे रखा है, रेडियस भी सेम दे रखा है, इसका मतलब इनकी डेंसिटी भी क्या है, सेम है। तो यहाँ पे ये कैपिटल आर से मैं रेडियस ऑफ स्टार, मतलब आर का, आर को, ये जो कैपिटल आर है ये रेडियस ऑफ स्टार को डिनोट कर रहा है, ठीक है। तो ये दे रखा है आपका टेन की पावर फोर किलोमीटर, तो इसे अगर मैं मीटर में कन्वर्ट करता हूं तो ये हो जाएगा आपका टेन की पावर सेवन मीटर, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब देखो बच्चों इसे आगे कैसे करेंगे। देखो यहाँ पे हमें जो फाइंड करना है, सिर्फ हमें ये बताना है कि ये इन दोनों में जब कलीजन होगा, जब ये एक दूसरे के पास पास आएंगे, ये कलीजन होगा, तो कलीजन के दौरान हमें उनकी स्पीड बताना है कि कितनी स्पीड से इनका कलीजन हुआ है, ठीक है। फिर आगे लिखा है assume the star to remain undistorted until they collide, use the known value of G, ठीक है। जी का वैल्यू हमें जो नोन है वही हमें यूज करना है यहाँ पे। जी का वैल्यू सभी जानते हैं six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन होता है, ठीक है। अब देखो इसे करेंगे कैसे। देखो बच्चों हमें एक चीज पता होनी चाहिए, इस प्रकार के कभी भी क्वेश्चंस आते हैं तो सभी बच्चे इस चीज, एक चीज जानते होंगे यहाँ पे कि जो इस, इस ये स्टार जब दो, दोनों एक दूसरे के पास पास आते रहेंगे तो इस सिस्टम की जो टोटल एनर्जी रहेगी वो कंजर्व रहेगी। जो टोटल एनर्जी होती है, टोटल एनर्जी ऑफ सिस्टम, किसी भी सिस्टम की जो टोटल एनर्जी रहती है वो कंजर्व रहती है। अब देखो बच्चों, मैं सिस्टम क्यों बोल रहा हूं, यहाँ पे सिस्टम वर्ड का मैं यूज क्यों कर रहा हूं, इसलिए कर रहा हूं क्योंकि, क्योंकि यहाँ पे ये दो स्टार है। जब भी एक से ज्यादा बॉडी होती है ना, किस कहीं, कहीं पे भी अगर एक से ज्यादा दो एक से ज्यादा बॉडी है, दो तीन चार, तो उसे सिस्टम बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये दो स्टार हैं, तो मैं इस पूरे को एक सिस्टम कंसिडर कर रहा हूं। अब ये क्या हो रहा है, ये एक दूसरे के पास पास आ रहे हैं, तो बच्चों इस, इस सिस्टम के पास जो टोटल एनर्जी रहेगी वो कंजर्व रहेगी। बिफोर कलीजन और ड्यूरिंग कलीजन वो जो टोटल एनर्जी रहेगी वो कंजर्व रहेगी। तो जो टोटल एनर्जी होगी, टोटल एनर्जी ऑफ सिस्टम, मतलब इस स्टार की जो टोटल एनर्जी रहेगी बिफोर कलीजन, बिफोर कलीजन वो इक्वल रहेगी total energy during collision, total energy during collision, ठीक है। अब देखो बच्चों एक चीज याद रखना, टोटल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? टोटल एनर्जी का फॉर्मूला होता है potential energy of system plus kinetic energy of system. Total energy का फॉर्मूला क्या होता है? Potential energy of system plus kinetic energy of system. तो यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी है वो ड्यूरिंग कलीजन हमें लेना है, यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी वो बिफोर कलीजन लेना है। अब देखो बच्चों, जो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है? देखो बिफोर कलीजन, बिफोर कलीजन अभी यहाँ पे की सिचुएशन है, ड्यूरिंग कलीजन ये वाली सिचुएशन है। तो बिफोर कलीजन इस सिस्टम के पास जो टोटल पोटेंशियल एनर्जी रही होगी, रही होगी वो कितनी रही होगी? पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है जी, इन दोनों मास को मल्टीप्लाई कीजिए m into m divided by इन दोनों के बीच का जो सेपरेशन है, तो सेपरेशन कितना है? आर है, ठीक है। तो यहाँ पे स्मॉल are आएगा, तो ये आपका पोटेंशियल एनर्जी हो गया। काइनेटिक एनर्जी कितना होगा बच्चों? काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है? हाफ एम वी स्क्वायर होता है। लेकिन इनिशियली इनके पास वेलोसिटी कितनी है? जीरो है, ठीक है, ये हमें क्वेश्चन में गिवन था। तो यहाँ पे की जो काइनेटिक एनर्जी रहेगी, जो बिफोर कलीजन इन दोनों स्टार की जो काइनेटिक एनर्जी रहेगी वो जीरो रहेगी, ठीक है। इज इक्वल टू, अब पोटेंशियल एनर्जी हमें निकालनी है ड्यूरिंग कलीजन और काइनेटिक एनर्जी भी निकालनी है ड्यूरिंग कलीजन, ठीक है। तो जो पोटेंशियल एनर्जी होगी ड्यूरिंग कलीजन वो कितनी होगी? देखो यही फॉर्मूला हम यूज करेंगे, माइनस जी यहाँ पे का पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, minus G M into M, ये दोनों स्टार का मास है, डिवाइडेड बाय इसका सेंटर से सेंटर का सेपरेशन। जैसे यहाँ पे ये सेंटर टू सेंटर जो सेपरेशन था वो आर था, तो हमने यहाँ आर लिया था। तो यहाँ पे अब ये देखो इनका जो सेपरेशन है वो डिस्टेंस जो था ना वो कम हो गया, तो डिस्टेंस यहाँ से लेकर के यहाँ तक रह गया, तो वो R plus R two R हो जाएगा, यहाँ पे टू आर आएगा। प्लस काइनेटिक एनर्जी भी हमें लेना है, तो काइनेटिक एनर्जी कितना रहेगा? तो ये देखो बच्चों दोनों का मास भी सेम था, दोनों का रेडियस भी सेम था, इनकी डेंसिटी भी सेम है, तो दोनों एक दूसरे पे जो ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रहे होंगे वो इक्वल ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रहे होंगे। तो जितनी वेलोसिटी से ये इधर आ रहा है उतनी वेलोसिटी से ये भी इधर आ रहा है, ठीक है। तो इनका वेलोसिटी क्या रहेगा? सेम वेलोसिटी से दोनों टकराएंगे, तो काइनेटिक एनर्जी जो रहेगी दोनों की, जो काइनेटिक एनर्जी रहेगी वो half M V square plus half M V square रहेगी, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है? हम देखो फाइनली ये हो जाएगा आपका G M M divided by R is equal to minus G M M divided by two capital R और ये half M V square plus half M V square क्या हो जाएगा? एम वी स्क्वायर हो जाएगा। इतना समझ में आया? अब देखो फाइनली ये हो जाएगा आपका G M M divided by R plus G M M divided by two R is equal to M V square ये एम से एम कट जाएगा, ठीक है कॉमन है। अब देखो फाइनली बच्चों हमें क्या करना है, ये v निकालना है तो v is equal to क्या हो जाएगा? V is equal to हो जाएगा आपका under root minus G M divided by R plus G M divided by two R अब हमें क्या करना है, जस्ट वैल्यू पुट करनी है, बाकी कुछ नहीं करना, ठीक है। देखिए यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं, ये माइनस जी की वैल्यू होती है six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन इंटू ये एम क्या है आपका मास ऑफ स्टार है, तो मास ऑफ स्टार कितना है आपका टू इंटू टेन की पावर थर्टी के जी, तो यहाँ पे आ जाएगा टू इंटू टेन की पावर थर्टी के जी डिवाइडेड बाय ये आर, आर मतलब यहाँ पे का सेपरेशन, ठीक है। तो आर का वैल्यू कितना था टेन की पावर ट्वेल्व मीटर, टेन की पावर ट्वेल्व मीटर, और ये फाइनली यहाँ पे ये प्लस आएगा, फिर जी की वैल्यू हो जाएगी आपकी six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन, ये मास ऑफ स्टार है वो टू इंटू टेन की पावर थर्टी था आपका, ठीक है, टू इंटू टेन की पावर थर्टी ये metre, sorry K G, two into ten की पावर थर्टी के जी डिवाइडेड बाय क्या आ जाएगा आपका ये टू इंटू ये रेडियस ऑफ स्टार है, ठीक है, तो रेडियस ऑफ स्टार कितना है टेन की पावर सेवन है, ठीक है, टेन की पावर सेवन मीटर, तो ये टू से टू तो कट जाएगा आपका, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बच्चों इसे आगे कैसे करेंगे, देखिए ध्यान से देखिए यहाँ पे, देखो मैं सबसे पहले इसे ऐसे करते हैं, देखो यहाँ पे ये minus six point six seven into ये मैंने टू लिख दिया। अब देखो टेन की पावर माइनस इलेवन है, टेन की पावर थर्टी है, ये टेन की पावर ट्वेल्व है, तो इनको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो कितनी वैल्यू आएगी, देखो ये ऊपर जाएगा ट्वेंटी थ्री, यहाँ पे ये टेन की पावर सेवन आ जाएगा, ठीक है। देखो मैंने इसे ऊपर भेजा तो टेन की पावर माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व माइनस इलेवन कितना हो जाएगा माइनस ट्वेंटी थ्री, और ये थर्टी है तो ये टेन की पावर सेवन आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे ये प्लस आएगा और ये हो जाएगा आपका six point six seven into ये टेन की पावर माइनस इलेवन, ये थर्टी है, ये सेवन है, तो ये टेन की पावर ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आया। अब देखिए यहाँ पे आपका ये सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, देखो यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, और यहाँ पे इंटू टेन की पावर सेवन कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। अब देखो जब मैं ये कॉमन लूंगा तो यहाँ पे आएगा आपका निगेटिव टू आएगा, फिर प्लस, अब देखो सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन यहाँ पे भी है, यहाँ पे हमें ये टेन की पावर फाइव लिखना पड़ेगा, ठीक है, इतना हो गया। अब देखो बच्चों मैं इसे यहां सॉल्व कर रहा हूं आगे, तो ये v is equal to हो जाएगा आपका six point six seven into ten की पावर सेवन, ये माइनस टू प्लस ये टेन की पावर फाइव है, ठीक है, तो टेन की पावर फाइव मतलब one two three four five हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा फाइनली आपका सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, एक मिनट बच्चों, हाँ ठीक है, six point six seven into ten की पावर सेवन, और देखो इनको अगर मैं सब्ट्रैक्ट करूंगा तो कितना आएगा, यहाँ पे वैल्यू आएगा यहाँ पे nine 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 one two three four, हाँ नाइन, एंड ये आ जाएगा आपका एट आएगा, ठीक है, यहाँ पे ये आएगा वन टू थ्री फोर, हाँ nine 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 eight आएगा। अब देखो फाइनली इससे आगे क्या करेंगे, देखो बच्चों इन दोनों को मैं, मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है, कैलकुलेटर से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, फिर आपको बता रहा हूँ। इसकी जो वैल्यू आ रही है, इन दोनों का जो मल्टीप्लाइकेशन आ रहा है वो आ रहा है, ये आ रहा है आपका six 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 nine eight six point six six आ रहा है, ठीक है, इनटू ये टेन की पावर सेवन भी आएगा। फिर देखो फाइनली अगर मैं इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखता हूं इसे तो कैसे लिखूंगा, देखो साइंटिफिक नोटेशन में मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं राउंड ऑफ में सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स। मैंने क्या किया, ये जो डेसिमल है इधर लेफ्ट में शिफ्ट कर दिया, one two three four five digit left में शिफ्ट किया तो यहाँ टेन की पावर फाइव आ जाएगा, इनटू ये टेन की पावर सेवन भी आएगा, ठीक है। इसे मैंने साइंटिफिक नोटेशन में ऐसे लिख दिया। अब ये finally v is equal to कितना हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा आपका six point six six into ये टेन की पावर सेवन है, ये टेन की पावर फाइव है, तो ये कितना हो जाएगा आपका टेन की पावर ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। अब देखो इससे आगे कैसे करेंगे, देखो इससे ध्यान से देखना, v is equal to हो जाएगा आपका under root six point six six ये, अरे जो टेन की पावर ट्वेल्व है ना, इसे ऐसे लिखा जा सकता है टेन की पावर सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स, बिल्कुल लिखा जा सकता है, है ना। तो ये हो जाएगा आपका under root six point six six into, बच्चों ये टेन की पावर सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स है तो रूट से बाहर आ जाएगा, तो यहाँ पे टेन की पावर सिक्स आ जाएगा। तो ये जो होता है आपका रूट, ये, ये जो under root six point six six है ना, इसकी जो वैल्यू होती है बच्चों वो राउंड ऑफ में two point five eight three होती है, ठीक है। आप टू पॉइंट फाइव भी लिख सकते हो। तो ये आपका आंसर आ गया टू पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर सिक्स मीटर पर सेकेंड। ये वेलोसिटी आ गया कि इतनी वेलोसिटी से वो दोनों स्टार क्या करेंगे, आफ्टर में, आ, आ, आपस में कलिजन करेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया, ओके।